आज के इस कार्यक्रम में उपस्थित देश की खेल तथा सूचना प्रसारण विभाग के मंत्री आदरणीय Anurag Thakur जी, गृह राज्य मंत्री तथा खेल विभाग के राज्य मंत्री मेरे छोटे भाई आदरणीय Nishith Pramanik ji, youth affairs ministry के सचिव आदरणीय उषा शर्मा जी, sports के आदरणीय सचिव Ravi Mittal ji, DG sports authority of India Sandeep Pradhan ji, star sports के संजय गुप्ता जी, हम सभी के लिए गौरव लाने वाले लगातार दो बार ओलंपिक मेडल जीतने वाली आदरणीय पीवी सिंधु, और इस बार हम सभी के मन में एक नई उत्साह, नई खुशी, और मैं बचपन से sports लवर हूं, इसीलिए बड़े कॉन्शियसली कहता हूं, स्पोर्ट्समैन नहीं कहता हूं। हमारे अनुराग जी के सामने स्पोर्ट्समैन कहना, फिर अभी उनको वो कहेंगे परीक्षा दो, इसीलिए मैंने कहा सेफली sports लवर हूं। और मैं पहली बार शायद इंडियन एथलीट्स में शायद पीटी उषा जी के बाद, बीच में शायद अंजू बेबी ने भी कुछ थोड़ा अच्छा किया था, लेकिन नीरज चोपड़ा जी ने इस बार हम सभी की मान बढ़ाया, देश की मान बढ़ाए। ऐसे दो हमारे ग्लोबल प्लेयर्स हैं। और इस कार्यक्रम में मेरे साथ दिल्ली में जुड़े अनेक प्रमुख साथीगण, टेक्नोलॉजी प्लेटफॉर्म में इसको देखने वाले स्कूल की दुनिया के, sports के दुनिया के, यूथ अफेयर्स मिनिस्ट्री के अनेक मित्रगण, मैं आप सभी को बधाई देता हूं, भारत सरकार की ओर से बधाई देता हूं। ये FITIndia मूवमेंट की एक प्रकार से दूसरी सालगिरह है और सालगिरह के अवसर पे 29 को ऐप लॉन्च हुआ, आज एक को FITIndia quiz की रजिस्ट्रेशन लॉन्च की जा रही है। किस बैकग्राउंड से? दो ऐतिहासिक क्षण हम लोगों के सामने है। एक, देश की आजादी का अमृत महोत्सव चल रहा है, आजादी का अमृत महोत्सव और ओलंपिक के बाद पारा ओलंपिक जब चल रहा होगा उस दौरान इस बार 15 अगस्त को प्रधानमंत्री जी ने विशेष निमंत्रण दिया था हमारी ओलंपियंस को। पहली बार देश की 15 अगस्त की अतिथि लाल किले की दीवार पे हमारी ओलंपियंस थे।
भारत की इस जर्नी में, 75 साल की जर्नी में हमारी स्पोर्ट्समैन, हमारी खिलाड़ी हमारे लिए गौरव लाएं, इसकी सम्मान इस बार स्वयं प्रधानमंत्री जी ने लाल किला से किया। मैं आज आपके सामने जब हूं, मेरा स्कूल से जुड़े हुए मित्रों से एक अनुरोध रहेगा। मैं धन्यवाद देता हूं sports ministry को, यूथ अफेयर्स मिनिस्ट्री को, अनुराग जी को, निशित जी को। उन्होंने जो अपना एक विजनरी स्ट्रैटेजी बनाई है इस खेल को नीचे ले जाने के लिए, उसकी माध्यम उन्होंने स्कूल को चुना। देश में 15 लाख स्कूल हैं, राज्य सरकारों के द्वारा चलने वाले स्कूल, भारत सरकार के द्वारा चलने वाले स्कूल, निजी उद्यम से चलने वाले प्राइवेट स्कूल। और अभी मेरे को हमारे मित्तल जी sports के सेक्रेटरी कह रहे थे, इसी क्विज कंपटीशन में क्लास 8 से क्लास 12 की स्टूडेंट पार्टिसिपेट करेंगे। यानी लगभग मेरे एक अनुमान है 10 लाख स्कूल, 10 लाख स्कूल, स्कूल के प्रति 25 लाख रुपया के अभी जो अवार्ड अनाउंस किया, कुल मिला के 3 करोड़ 25 लाख की अवार्ड, और हाईएस्ट एक स्कूल को 25 लाख अवार्ड, और इंडिविजुअल प्लेयर्स को भी अवार्ड मिलेगा। ये 10 लाख स्कूल उस अवार्ड विनिंग कंपटीशन में पार्टिसिपेट करे, ये हम सभी की इच्छा है। और उसमें <coughs> क्यों खेलना चाहिए, क्यों ये क्विज में आना चाहिए? मित्रों, जमाना चला गया कि हमारी पेरेंट्स, हमारी अभिभावक, हमारी टीचर हमारी कान पकड़ते हैं कि खेलते क्यों हो, पढ़ाई कब करोगे। इस बार तो प्रधानमंत्री जी ने लाल किले से कहा, जो अच्छा पढ़ेगा उसको स्कूल में जैसे परीक्षा में नंबर मिलते हैं, अपने खेल के लिए, अपने खेल के लिए भी उनको नंबर मिलेगा। और शिक्षा विभाग और खेल विभाग, sports and education minister are coming together to create a new architect. This year will begin a new chapter, will write a new chapter. All the Olympians will be graduate by next 4 year by earning credits. उन्होंने अपने खेल, अभी फिर पीवी सिंधु जाएगी कहीं खेलने के लिए। पीवी सिंधु आजकल शायद आंध्र गवर्नमेंट में ज्वाइन कर गए, हमारे पहले भारत पेट्रोलियम के वो अधिकारी थे। उनकी पढ़ाई अगर ग्रेजुएशन हुई होगी, उनकी एमबीए तो पोस्ट एमबीए भी कर सकती है अभी।
एमबी थेसिस भी लिख सकती है। थीसिस लिखने के लिए सिर्फ किताब पढ़ना जरूरी नहीं है, ग्रेजुएट होने के लिए सिर्फ किताब पढ़ना जरूरी नहीं है। नीरज चोपड़ा अभी कैंप में जाएंगे दोबारा और प्रैक्टिस करने के लिए। उस कैंप की पार्टिसिपेशन की क्रेडिट पॉइंट्स उनकी इंडिविजुअल डीजी अकाउंट में, डीजी लॉकर में उनकी क्रेडिट पॉइंट को रखा जाएगा। हमने एक नया इंस्ट्रूमेंट एजुकेशन सिस्टम से बनाई है, ABC, academic bank of credit. पढ़ाई के साथ साथ खेलना, खेल में भी नंबर लाना, क्रेडिट पॉइंट अर्न करना, ये व्यवस्था भारत सरकार बना लिया है। इसलिए आने वाले दिनों में खेलने वालों को भी पढ़ने की बराबर की एकेडमिक क्रेडिट मिले, इसकी व्यवस्था राष्ट्रीय शिक्षा नीति के एक प्रमुख हिस्सा है। मित्रों, खेल में भी देश की गौरव बढ़ेगा, खेल भी एक नया विधा होगा, खेल भी हम लोगों के लिए एक नया इंस्ट्रूमेंट ऑफ अर्निंग होगा, इसमें कोई संदेह नहीं है। अभी कोरोना की अंदर जब हम खेल के बारे में, विशेष करके फिटनेस के बारे में बात करते हैं, कोरोना में ये सबकी प्रेस्क्रिप्शन हुई है। सारे डॉक्टर, सारे पैरामेडिक्स, सारे पेशेंट के मन में एक बात आई है, मेरे को फिट रहना है। जिन्होंने अपना daily exercise, daily yoga, daily pranayama, daily walking ठीक रखा, इनको कोरोना ने कम कष्ट दिया। बहुत सा इसका उम्र नहीं रहा है। ये फिटनेस भले ही हम स्कूल से शुरू करें, इस फिटनेस की तो आयु अनंत है। कई लोगों ने अपने जीवन की अंतिम क्षण तक फिट रहा, इसलिए ज्यादा समय टिके। इसलिए भारत सरकार एक इंफ्रास्ट्रक्चर खड़ा कर रही है, एक आर्किटेक्ट खड़ा कर रही है, जिसमें खेल, फिटनेस ना केवल एक एक्स्ट्रा करिकुलर सब्जेक्ट होने वाला है, ये एक प्रमुख सब्जेक्ट हमारी पढ़ाई में, हमारी रोजगार में, हमारी मान सम्मान में भी बने, इसके लिए सारा व्यवस्था भारत सरकार और राज्य सरकार मिलकर करने वाले हैं, कर दिए हैं। इसलिए आज इस क्विज कंपटीशन उस दिशा में एक छोटी सी कदम है। आइए, मैं पूरी स्कूल की ओर से सबको आश्वस्त करना चाहता हूं, भारत सरकार की नीति, राज्य सरकारों की नीति, दोनों मिलके हम ये 10 लाख स्कूल तक इसकी रजिस्ट्रेशन करें इस सितंबर महीने में। इस सितंबर महीने में स्टूडेंट रजिस्ट्रेशन हो, करोड़ों की संख्या में स्टूडेंट्स इस क्विज में पार्टिसिपेट करें, FITIndia quiz.
को बड़ा बनाए और एक माहौल बनाए देश में खुद को ठीक रखने के लिए, समाज को ठीक रखने के लिए। और स्पोर्ट्समैन स्पिरिट सिर्फ एक साहित्य नहीं है, वो एक स्पिरिट है। समाज में एक पॉजिटिविटी लाने के लिए हमें फिट रहना पड़ेगा। मैं आज इस इनिशिएटिव को, आज इस प्रोग्राम को शुभेच्छा देता हूं और एजुकेशन मिनिस्ट्री से पूरा कोऑपरेशन का जिम्मेवारी भी लेता हूं। और आने वाले दिनों में हम सब मिलके, भारत जब कुछ चीज तय करता है वो ग्लोबल मॉडल बनना है हमें। आप कल्पना करिए, 10 लाख स्कूल, ए मिलियन स्कूल, अगर हम हर एक स्कूल में 100 बच्चों को भी ये FITIndia quiz में पार्टिसिपेट करा दे तो कल्पना करिए पूरा यूरोप भर की जनसंख्या हो जाएगी। ये हम कर सकते हैं। आइए हम सब मिलकर इस बड़ी लक्ष्य को लेके काम करें, FITIndia quiz को सफल बनाएं। बहुत बहुत धन्यवाद।